स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों पिछले चार दिन के अंदर स्टॉक मार्केट के अंदर पाँच परसेंट से ज़्यादा करेक्शन आ चुका है और सबसे ज़्यादा स्मॉल कैप इंडेक्स और मिड कैप इंडेक्स के अंदर करेक्शन पाँच से छः परसेंट का भी करेक्शन है। दोस्तों म्यूचुअल फंड प्लान की बात की जाए या फिर डायरेक्ट स्टॉक मार्केट की, पिछले पाँच दिन के अंदर निवेशकों के ग्यारह लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा खत्म हो चुके हैं, यानी कि एक तगड़ा लॉस निवेशकों को डायरेक्ट स्टॉक मार्केट में निवेश करके हुआ है, या फिर जिन लोगों ने म्यूचुअल फंड प्लान के थ्रू पैसे को निवेश किया हुआ है उनके पोर्टफोलियो में भी रिटर्न पिछले एक महीने का नेगेटिव में आ चुका है, क्योंकि लगातार एक साल से रिटर्न जबरदस्त मिला था म्यूचुअल फंड के अंदर बात की जाए या फिर डायरेक्ट स्टॉक मार्केट की। लेकिन पिछले एक महीने से दोस्तों लगातार सेंटीमेंट बदल रहे हैं और स्टॉक मार्केट में एक बात का अंदाज़ा लगाया जा रहा था कि यहाँ पर एक बड़ा करेक्शन आ सकता है। और दोस्तों अभी भी पिछले पाँच दिन में चार परसेंट से ज़्यादा करेक्शन है और आने वाले टाइम में भी दोस्तों इस करेक्शन के बढ़ने की बहुत ज़्यादा संभावना है। अगर गवर्नमेंट चेंज होती है तो दोस्तों जैसे पहले से निवेशक अंदाज़ा लगा रहे थे कि यहाँ पर आपको 10 से लेकर 12 परसेंट का एक बड़ा करेक्शन आ सकता है, दोस्तों उसकी संभावना अब बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, क्योंकि जैसे जैसे इलेक्शन के फेज कंप्लीट हो रहे हैं वैसे वैसे सेंटीमेंट बदल रहे हैं और बहुत सारे लोग ये भी कह रहे हैं कि सरकार बदल सकती है। अगर ऐसा होता है तो स्टॉक मार्केट में जैसे पहले से संभावना है एक बड़े करेक्शन की, वो दोस्तों आ सकता है, क्योंकि लगातार पिछले दो तीन साल से Mutual Funds की बात हो या फिर स्टॉक मार्केट की, लोगों ने काफ़ी ज़बरदस्त पैसा बनाया है। लेकिन आने वाले टाइम में क्या हमें पैसे को निवेश करना चाहिए या फिर अभी भी हमें यहाँ पर होल्ड करना चाहिए और करेक्शन आने के बाद पैसे को निवेश करना चाहिए। और दोस्तों अगर आप Mutual Funds को ट्रैक करते हैं तो आपको पता चलेगा कि अगर हम बड़े करेक्शन की बात करें, जैसे कि कोरोना लॉकडाउन के टाइम, वो दोस्तों एक अलग टाइम था क्योंकि सारी ही कंपनीज बंद थी, एक बड़ी टेंशन थी, उसकी वजह से स्टॉक मार्केट ज़रूर क्रैश हुआ था। लेकिन अभी हमें कोई ऐसी बड़ी वजह दिखाई नहीं देती है। तो यहाँ पर अगर ये करेक्शन आता है तो ये शॉर्ट टर्म का करेक्शन होगा और वापस से यहाँ पर एक शानदार रिकवरी हमें देखने के लिए मिल सकती है। क्योंकि अगर आप 2022 के अंदर देखेंगे तो यहाँ पर भी एक करेक्शन ज़रूर देखने के लिए मिला था 2023 तक, लेकिन उसके बाद एक अच्छा खासा मूवमेंट मिला। इसी तरह पिछले महीने मार्च में भी 4-5 परसेंट का करेक्शन आया था, लेकिन वापस रिकवरी काफ़ी तेज़ी से देखी गई थी। और दोस्तों इसी बात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि आने वाले टाइम में अगर यहाँ पर 5-6 परसेंट का करेक्शन आता है तो दोस्तों यहाँ पर एक शानदार रिकवरी भी देखने के लिए मिल सकती है। तो अगर आप Mutual Funds में निवेश कर रहे हैं तो दोस्तों आज हम ऐसे तीन फंड लेकर आए हैं जिसके अंदर पहले भी बड़े-बड़े करेक्शन आए हैं, इन्हें फेस करने के बाद भी फंड ने काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है। और दोस्तों ये ऐसे फंड हैं जिनके अंदर पोटेंशियल ग्रोथ भी काफ़ी ज़्यादा है। तो एक एक करके इन फंड्स की डिटेल्स चेक करते हैं कि कौन से ये फंड है और अभी इनमें कितना करेक्शन आ चुका है और फंड के एनएवी के प्राइस में अभी कितना डिस्काउंट आपको मिल सकता है। तो दोस्तों अब हम चलते हैं सीधा स्क्रीन पर और चेक करते हैं सारे ही फंड की डिटेल। दोस्तों इसमें हमने तीन फंड पिक किए हैं। पहला फंड है S B Magnum mid cap fund. दोस्तों एक महीने के अंदर फंड का रिटर्न अब नेगेटिव में आ चुका है जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट, जबकि फंड के एनएवी का प्राइस दो सौ पैंतीस रुपये था दो मई में, और अभी करेक्शन के बाद फंड के एनएवी का प्राइस दो सौ तीस रुपये है। लेकिन दोस्तों ये आठ तारीख तक की अपडेट है। अगर आप नौ तारीख को देखेंगे तो डेढ़ परसेंट से ज़्यादा निफ्टी के अंदर करेक्शन था, इसका इंपैक्ट आपको दिखेगा। उसके एनएवी का प्राइस में यहाँ पर आपको और तीन चार रुपये का करेक्शन देखने के लिए मिल सकता है।
दोस्तों ये फंड काफ़ी बढ़िया है, ऑल टाइम में फंड का रिटर्न 20% से ज़्यादा है, लेकिन एक महीने के अंदर अब करेक्शन आ चुका है। और दोस्तों सेकंड फंड जिसकी हम बात कर रहे हैं यह टाटा डिजिटल इंडिया फंड। दोस्तों IT का ये एक दिग्गज फंड है, लेकिन पिछले पाँच दिन के करेक्शन की वजह से फंड के अंदर आप देख सकते हैं कि चार परसेंट से ज़्यादा करेक्शन है। क्योंकि IT के सबसे ज़्यादा स्टॉक टूटे हैं, जिसका इंपैक्ट इस फंड पर साफ तौर पर दिखाई देता है। और ये अपडेट सिर्फ आठ तारीख तक है। कल की डेट पे जो करेक्शन हुआ था उसका इंपैक्ट आपको आज दिख सकता है। फंड का यहाँ पर रिटर्न नेगेटिव में पाँच परसेंट के आसपास आपको दिख सकता है। दोस्तों अगर हम ओवरऑल लॉन्ग टाइम की बात करें तो इस फंड ने काफ़ी बढ़िया रिटर्न दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बीस परसेंट से ज़्यादा रिटर्न है। और यहाँ पर दोस्तों फंड के अंदर जो करेक्शन है ये उनतीस फरवरी के बाद देखने के लिए मिला है। पचास रुपये के एनएवी का प्राइस था जो कि घटकर अब सैंतालीस रुपये के आसपास आ चुका है। यानी कि इस फंड के अंदर भी काफ़ी तगड़ा एक करेक्शन देखने के लिए मिला है पिछले पाँच छः दिन के अंदर। और दोस्तों थर्ड फंड है एच डी एफ सी का स्मॉल कैप फंड। दोस्तों स्मॉल कैप कैटेगरी में एक दिग्गज फंड है, लेकिन दो तीन दिन के करेक्शन की वजह से फंड का नेगेटिव में रिटर्न आ चुका है एक महीने का 1.37%। लेकिन अगर हम दोस्तों ऑल टाइम की बात करते हैं तो इस फंड ने रिटर्न काफ़ी ज़बरदस्त 20% से ज़्यादा दिया था, लेकिन पिछले पाँच साल में फंड का रिटर्न 25% था। और दोस्तों एक साल में जैसे हमने आपको बताया था सारी फंड के अंदर ज़बरदस्त प्रॉफिट मिला था और इस फंड के अंदर भी चवालीस परसेंट से ज़्यादा रिटर्न था। लेकिन 30 अप्रैल के बाद यानी कि सात आठ दिन में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसके एनएवी के प्राइस में एक बड़ी चेंजेस देखने के लिए मिली है। एक सौ इकतालीस की जगह अभी एनएवी का प्राइस एक सौ चौंतीस रुपये के आसपास है। यानी कि यहाँ पर अगर आप चेक करेंगे एक सौ तीस रुपये के आसपास आ चुका है, यानी कि दस रुपये का फंड के एनएवी के प्राइस में आपको डिस्काउंट अभी मिल रहा है। लेकिन दोस्तों इन तीनों ही फंड की अगर हम बात करें ऑल टाइम की तो आप देखेंगे कि 20% रिटर्न है। एसबीआई के मैग्नम मिड कैप फंड के अंदर, टाटा डिजिटल फंड के अंदर ऑल टाइम में रिटर्न 20% से ज़्यादा है। एचडीएफसी के अंदर अगर हम ऑल टाइम की बात करें तो यहाँ पर भी 20% से ज़्यादा रिटर्न है। लेकिन दोस्तों अगर आपका टारगेट है अपने लिए एक करोड़ रुपए से ज़्यादा फंड बनाने का, इन तीनों ही फंड के अंदर आप रिटर्न देख चुके हैं 20% से ज़्यादा है, इतना ही रिटर्न यानी 20% आपको मिल जाता है। पैंसठ हज़ार रुपये अगर आप पाँच साल के लिए निवेश करते हैं तो इससे आप एक लाख इकसठ हज़ार रुपये का फंड बना सकते हैं। लेकिन अगर आप दस साल तक पैसे को निवेश करेंगे तो यहाँ पर आप पैंसठ हज़ार निवेश करके चार लाख रुपए तक फंड बना सकते हैं। अगर हम पंद्रह साल की बात करते हैं तो यहाँ पर पैंसठ हज़ार का निवेश करके आप दस लाख रुपए तक फंड बना सकते हैं। बीस साल में दोस्तों इस पैंसठ हज़ार रुपये की वैल्यू चौबीस लाख इक्यानवे हज़ार यानी पच्चीस लाख के करीब होगी। लेकिन अगर हम पच्चीस साल की बात करते हैं तो पैंसठ हज़ार का निवेश करके आप बासठ लाख रुपए तक फंड बना सकते हैं। और दोस्तों अगर आपका टारगेट एक करोड़ रुपए फंड बनाने का है तो अगर आप इन तीनों ही प्लान के अंदर पैंसठ हज़ार रुपये निवेश कर देते हैं पार्ट वाइज तो यहाँ पर पैंसठ हज़ार से आप एक करोड़ सात लाख रुपए तक फंड भी बना सकते हैं। लेकिन दोस्तों इन तीनों ही प्लान की अगर हम कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स चेक करें ताकि हम पता कर सकें कि यहाँ पर कैसे फंड के अंदर करेक्शन आए हैं और कैसे आपको एक अच्छा प्रॉफिट मिला है। दोस्तों अगर हम S B Magnum mid cap fund की बात करते हैं तो इस फंड के अंदर एक बड़ा करेक्शन दो हज़ार बीस के अंदर जरूर आया है, लेकिन शॉर्ट टर्म में दो हज़ार बाईस तेईस के अंदर एक करेक्शन देखने के लिए मिला था। पिछले महीने मार्च में भी एक करेक्शन आया था। लेकिन दोस्तों इन सभी करेक्शन को फेस करके ऑल टाइम में फंड ने काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है, जबकि फंड के एनएवी का प्राइस दो सौ तीस रुपये है, फंड की रेटिंग थ्री है, सोलह हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा फंड का यूएम है और यहाँ पर LUMPSUM फंड में आप निवेश कर सकते हैं पाँच हज़ार और एसआईपी के थ्रू पाँच सौ रुपये। दोस्तों अगर हम बात करते हैं टाटा डिजिटल इंडिया फंड की, तो दोस्तों IT का ये दिग्गज फंड है, क्योंकि यहाँ पर लगातार जब से ये फंड आया है तब से लेकर अब तक निवेशकों को फंड ने काफ़ी ज़बरदस्त प्रॉफिट दिया है। एक बड़ा करेक्शन 2022 के अंदर ज़रूर मिला था, लेकिन अभी भी यहाँ पर फंड के अंदर काफ़ी अच्छा डिस्काउंट आपको मिल रहा है। अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए पैसे को निवेश करना चाहते हैं तो दोस्तों ये बिल्कुल सही वक्त है, क्योंकि एनएवी के प्राइस में एक अच्छा खासा करेक्शन है या फिर एक बड़े करेक्शन की हम बात करते हैं तो 2020 के अंदर ये करेक्शन जरूर देखने के लिए मिला था। और दोस्तों फंड के एनएवी का प्राइस सैंतालीस रुपये है, फंड के अंदर नौ हज़ार सात सौ करोड़ रुपये से ज़्यादा का यूएम है। फंड के अंदर एसआईपी आप कर सकते हैं सौ रुपये से और LUMPSUM में पाँच हज़ार कम से कम निवेश कर सकते हैं। दोस्तों अगर हम H D F C small cap fund की बात करते हैं तो इस फंड के अंदर 2020 में एक बड़ा करेक्शन आया था। 2022 के अंदर जनवरी से लेकर 2022 जुलाई तक एक करेक्शन देखने के लिए मिला था। पिछले महीने मार्च में भी एक करेक्शन आया था और अभी भी दोस्तों एक अच्छा खासा करेक्शन है। यहाँ पर लास्ट करेक्शन आप देख सकते हैं एक तेरह मार्च को आया था, एक सौ पच्चीस रुपये एनएवी का प्राइस नीचे आ चुका था, लेकिन उसके बाद वापस एक सौ इकतालीस रुपये तक गया था ये। लेकिन अभी दोस्तों करेक्शन के बाद फंड के एनएवी का प्राइस एक सौ चौंतीस रुपये है। लेकिन दोस्तों अगर हम पाँच साल की बात करें तो फंड के अंदर शॉर्ट टर्म में छोटे मोटे करेक्शन जरूर आए हैं, लेकिन अगर ओवरऑल की बात की जाए तो फंड के अंदर रिटर्न काफ़ी बेहतर हुआ है। फंड के अंदर एनएवी का प्राइस अभी वन हंड्रेड थर्टी सेवन रुपीज़ है, फंड की रेटिंग टू है, सत्ताईस हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा फंड का यूएम है, जबकि एसआईपी के थ्रू सौ रुपये और LUMPSUM में पाँच हज़ार रुपये तक आप निवेश कर सकते हैं। दोस्तों अगर हम बात करते हैं होल्डिंग की, तो यहाँ पर अगर हम S B I Magnum mid cap fund की बात करते हैं तो इसके पोर्टफोलियो में 72 स्टॉक शामिल हैं। इसमें टॉप होल्डिंग में CRISIL, Torrent Power, Thermax, Sundaram Finance, Tube Investment, the Indian Hotel Company, Max Health Care, यानी कि दोस्तों सारी ही बेहतरीन कंपनी शामिल है पोर्टफोलियो में जिनके अंदर पैसे को निवेश किया गया है। दोस्तों अगर हम टाटा डिजिटल इंडिया फंड की बात करते हैं तो इसके पोर्टफोलियो में 32 स्टॉक हैं IT के जिनमें पैसे को निवेश किया गया है। और अगर हम टॉप होल्डिंग की बात करें तो इसमें Infosys, TCS, Tech Mahindra, HCL Technology, LTI Mindtree, Zomato, Wipro, Cyient, यानी कि IT के दिग्गज स्टॉक हैं। इसमें लार्ज कैप स्टॉक भी हैं, मिड कैप और कुछ स्मॉल कैप कंपनी भी शामिल हैं। दोस्तों अगर हम बात करते हैं H D F C small cap की, तो इस फंड के पोर्टफोलियो में 79 कंपनीज हैं, लेकिन यहाँ पर कुछ बेहतरीन कंपनी शामिल हैं जिसमें Sonata Software, Firstsource Solution, Bank of Baroda, E Clerk Services, Aster D M, the Great Eastern Shipping Company, Power Tech Project, यानी कि दोस्तों ये ऐसी कंपनीज हैं जिनके अंदर आपको एक बेहतरीन ग्रोथ मिल सकती है। तो दोस्तों अगर ओवरऑल बात की जाए तो Mutual Funds के अंदर पिछले चार पाँच दिन से एक बड़ा करेक्शन ज़रूर है, लेकिन अगर आपका टारगेट लॉन्ग टाइम पैसे निवेश करने का है, यहाँ पर एक अच्छा खासा करेक्शन आपको मिल चुका है। यहाँ से भी आप पैसे निवेश करके एक बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। वीडियो आपका एजुकेशन पर्पज़ के लिए है, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।